जै श्री कृष्ण, राधे राधे दोस्तों, आपका स्वागत है। हमारे यूट्यूब चेनल सरोज आस्ट्रो में आज हम जानने वाले हैं। कि सपने में विवाहित व्यक्ति द्वारा दूलहा देखना कैसा होता है, आप एक शादी शुदा महिला है। और आपको सपने में एक दुलहा दिखाई देता है, तो ये सपना आपके लिए शुब संकेत नहीं देता है। ये सपना इस बात का संकेत देता है, कि जल्द ही आपकी इच्छा अनियंतरित होने वाली है। जिसके कारण आपकी हर रोज अपने पती से लड़ाई होगी, आप चाहकर भी खुद को नियंतरित नहीं कर पाएंगे। यदि सपने में विवाहित महिला दूलहे के रूप में अपने पती को देखती है, तो इसका अर्थ है कि आपके विवाहिक जीवन में खोया हुआ प्यार एक बार फिर से लोट आएगा। अगर आपके रिस्ते में थोड़ा तनाव चल रहा था, तो वो तनाव ठीक हो जाएगा। अब बात करते हैं, सपने में दूलहे को घर आते देखना कैसा होता है, आप सपने में देखते हैं कि एक दूलहा चलकर आपके घर में प्रवेश करता है, तो ये सपना इस बात का सं कित देता है, कि आने वाले दिनों में आपके घर में एक साथ कई सारी परिशानियां कदम रखने वाली है, आपका कल आज से बुरा होने वाला है, आपको जिस काम से लाब हो रहा है, वही काम आने वाले दिनों में आपको नुकसान पहुँचने लग जाया, अगर कोई दू दूल्य को घोड़े पर देखना कैसा होता है? आप सपने में एक दूल्य को घोड़े या घोड़ी पर बैठे हुए देखते हैं, तो ये सपना आपके लिए अशुब संकेत देता है, ये सपना इस बात की और संकेत देता है, कि आने वाले समय में आपका बनता हुआ काम बिग करते हैं सपने में दूले को गुस्सा करते हुए देखना कैसा होता है आप सपने में एक ऐसे दूले को देखते हैं जो आप पर गुस्सा करके आपको मानने के लिए आगे बढ़ रहा है तो ये सपना इस बात का संकेत देता है कि आने वाले समय में आप जो भी काम करेंगे आपके साथ नहीं होंगे। अगर आप एक महिला है और सपने में अपने ही दूले को गुस्से में देखते हैं, तो इसका अर्थ है कि आने वाले दिनों में आपको अपने दूले से अपार प्रेम मिलेगा। अतहा आपको इस सपने के बाद खुश हो जाना चाहिए। अब बा अपने खर्चे कम करने पड़ेगे। अगर आप दूले के साथ खड़े हैं तो इसका अर्थ है कि आने वाले दिनों में किसी दूसरे व्यक्ती की मुशिबत आप पर आ जाएगी। आप बात करते हैं, सपने में शादी के समय दूले को रोते देखना कैसा होता है। आप शा आपको सतर्क और सावधान हो जाना चाहिए। दोस्तों आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। आगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल सरोज एस्ट्रो को सब्सक्राइब करें। तो दोस तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकरी के साथ, तब तक के लिए जये श्री राम जये हनुमान!